This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hello traders, my name is Gaurav Pandey and welcome to Stock Stocks. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। ये मेरी पूरी नई सीरीज शुरू हो रही है बेसिक्स ऑफ technicalanalysis से लेके लास्ट तक पूरा प्राइस एक्शन जो भी कंसेप्ट्स होते हैं technicalanalysis में सब मैं आपको समझाने वाला हूँ। ऑप्शंस में भी मैं जाऊंगा, ऑप्शंस में जाऊंगा वन के सब्सक्राइबर्स होने के बाद। अभी मैं ऑप्शन से बहुत दूर हूँ। मैं इसमें पहले चाहता हूँ कि पूरा परफेक्ट हो जाओ आप technicalanalysis में। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ शुरू होने वाली है। बस मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको कैंडल स्टिक्स आता हो, मतलब कैंडल्स कैसे बनती है, क्या कैंडल्स होती है, ग्रीन कैंडल कैसे बनती है, रेड कैंडल कैसे बनती है, ये आपको आता हुआ, ये मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ। लेकिन अगर आपको ये भी नहीं आता, अगर बहुत से traders ऐसे होंगे जिनको नहीं, नहीं आता होगा, तो मैं ये भी समझाने को तैयार हूँ। बस आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बता देना। जैसे ही आप मुझे कमेंट्स में बता दो कि कैंडल स्टिक्स के बारे में भी वीडियो बना दो, तो अगली वीडियो आपको वो मिल जाएगी, तो उसकी कोई परेशानी नहीं है। अभी हम चल रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहले टॉपिक में, जो बेसिक का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कैंडल स्टिक के बाद जो टॉपिक होता है वो है support and resistance. Support and resistance कैसे ड्रॉ करते हैं, बहुत traders पूछते हैं, बहुत लोगों को नहीं आता सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना। एक परफेक्ट और सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कौन सा है और एक परफेक्ट सपोर्ट कौन सा है, ये भी बहुतों को पहचानना नहीं आता। तो पूरा हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरी सीरीज़ आएगी, बहुत बड़ी सीरीज़ है, ध्यान से सीरीज़ देखना और बहुत अच्छे से आप टाइम निकाल के ही वीडियो देखना, बहुत ही अच्छी वीडियो आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या होता है। तो सपोर्ट, सपोर्ट मतलब क्या हुआ, कोई भी चीज़ या कुछ भी कहो आप, जैसे कि प्राइस है, जैसे कि मान लो हमारा ये सपोर्ट जो हमको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है, नीचे नहीं गिरने दे रहा। मान लो ये हमारा एक लाइन है, यहाँ पर एक आदमी खड़ा है, यहाँ पर एक आदमी खड़ा है और ये इसके नीचे का फर्श है। मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूँ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का। मान लीजिए आप एक कमरे में खड़े हैं, आप एक कमरे में खड़े हैं, ऊपर जो छत है वो है हमारा रेजिस्टेंस और नीचे जो फर्श है वो है हमारा सपोर्ट। रेजिस्टेंस छत क्या काम कर रहा है कि हमको वो ऊपर नहीं जाने दे रहा, वो जैसे ही हम उछलेंगे तो हमारे ऊपर छत आ जाएगी और हम ऊपर नहीं जा पाएंगे, वो हमारा एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। और सपोर्ट क्या हुआ, जैसे कि ये सपोर्ट, सपोर्ट हुआ हमारा फर्श, फर्श का काम करेगा हमको नीचे नहीं गिरने देगा, मतलब सपोर्ट हमको नीचे नहीं गिरने देगा। जैसे ही प्राइस सपोर्ट पाएगा वो दोबारा बाउंस बैक कर जाएगा। और मान लीजिए सपोर्ट ब्रेक होना, ये क्या होता है, मान लीजिए फर्श में आप खड़े हैं, फर्श टूट जाता है तो आप नीचे गिर जाओगे, तो वो हो जाता है हमारा सपोर्ट ब्रेक होना, सपोर्ट ब्रेक होना वो हो जाता है। और छत, मान लीजिए छत टूट गई और आप उछल के सीधे ऊपर चले गए, तो वो होता है हमारा रेसिस्टेंस ब्रेक होना। तो ये होता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है। आप ज-, ज़मीन और छत का एग्जांपल लेके चल सकते हैं, बहुत अच्छा एग्जांपल है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस समझने के लिए। तो ये हो गया हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाए कैसे जाते हैं और पहचाने कैसे जाते हैं। तो कोई भी टाइम फ्रेम में आप ले लो, डेली ले लो, Intraday ले लो, टू आवर ले लो, वन आवर देख ले लो, सब में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सेम तरीके से बनाए जाते हैं। इसमें कोई डिफरेंस नहीं कि Intraday में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कोई और तरीके से बनेगा या आवरली या डेली में किसी और तरीके से बनेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। सब में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सेम तरीके से बनता है। तो एक बेसिक सा कंसेप्ट मैं आपको पहले बताता हूँ उससे पहले कि मान लीजिए ये हमारी कैंडल, मैं कैंडल का फॉर्मेशन बना के दिखाता हूँ। तो मान लीजिए ये जो है ये हमारी कैंडल है। अब कैंडल में क्या हुआ, ये जो ये ब्लू वाला एरिया पार्ट है ये है हमारा बॉडी, कैंडल की बॉडी, और जो ये लाइन जैसी है ये है अब लोअर विक और ये इसके ऊपर वाली है अपर विक। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पर काम आता है। ये कैसे काम आता है आपको बहुत traders नहीं बताएंगे, लेकिन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको ये किस तरीके से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करने में काम आता है। तो ये आपको समझ लेना है। जो ये लाइन जैसी आपको कैंडल्स में दिख रही है ये विक्स हैं, और जो पूरा कलर्ड बॉडी दिख रही है वो है आपकी कैंडल की बॉडी। तो सबसे पहले आपको ये समझना है। तो जैसे कि आप समझ गए तो हमको सबसे पहले क्या करना है, हमको जैसे मान ले मान लीजिए टाइम फ्रेम आपको नहीं देखना, आपको बस ये करना है, सबको पहले इसको जूम इन कर लेना है। जूम इन कर लोगे तो आपको एक ऐसा पॉइंट देखना है चार्ट में जो बार बार प्राइस को ऊपर लेके जा रहा है। तो मान लीजिए रेसिस्टेंस, मान लीजिए thirty eight thousand one hundred and fifty two पे अभी banknifty ट्रेड कर रहा है, तो इसके ऊपर के जो लेवल्स होंगे वो होंगे इसके रेजिस्टेंस। मान लीजिए मैंने आपको अभी एग्जांपल क्या दिया था, एक आदमी है, ऊपर छत है और नीचे फर्श है, तो वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हुआ। तो मान लीजिए thirty eight thousand one hundred and fifty का जो लेवल, ये हमारा आदमी है, इसके ऊपर का जो भी लेवल होगा वो होगा हमारा रेसिस्टेंस लेवल, ये होगा हमारा रेसिस्टेंस लेवल, और जो इसके नीचे का एरिया होगा वो होगा हमारा सपोर्ट लेवल। तो आप ये समझिए रेसिस्टेंस और सपोर्ट क्या हुआ। तो thirty eight thousand one hundred and fifty two से नीचे ही हमारा सपोर्ट लेवल बन सकता है, इससे ऊपर अगर कोई लेवल बना तो वो होगा हमारा रेसिस्टेंस लेवल। इतना आपको ध्यान रखना है, ये बहुत बेसिक सा कंसेप्ट है, इसमें बहुत लोग मिस्टेक्स भी करते हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो पहले क्या करोगे आप, सबसे पहले जूम इन कर लोगे। जूम इन जैसे कि आप कर लोगे तो आपको उसमें एक ऐसा एरिया मिलेगा जो बार बार सपोर्ट को, मतलब सपोर्ट का काम कर रहा है। जैसे कि मान लीजिए हम पहले सबसे पहले ड्रॉ कर लेते हैं इसमें एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट। तो आप इस लेवल को देखो, मैं आपको पहले बना के दिखाता हूँ एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट, फिर आपको बताऊंगा कि मैंने ये क्यों बनाया है। तो ये लेवल मेरे को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट सा दिख रहा है। अब ये लेवल क्यों दिख रहा है, सबसे पहले हम इस एरिया पे जाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करते हैं कि हमने यहाँ पर से इसको बनाना शुरू किया है। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो इसमें बार बार कैंडल्स, कैंडल्स जैसे ही मान लीजिए यहाँ पर से हमको एक अपमूव दिखा, यहाँ पर से देखिए एक विक रिजेक्शन मिला और आराम से हमको डाउनफॉल देखने को मिला। तो ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम किया ये वाला पॉइंट। यहाँ पर को देखिए, यहाँ पर हमको एक अच्छा सा ब्रेकआउट देखने को मिला, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाया। इसका मतलब यहाँ पर कोई ना कोई अच्छा रेजिस्टेंस है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो फिर से हमको विक रिजेक्शन मिला, फिर से विक रिजेक्शन मिला, फिर ब्रेकआउट होके रिटेस्ट होके अच्छा खासा अप मूव आया। फिर ध्यान से देखोगे इस एरिया पे, इस एरिया पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हमको फिर से एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करते हुए देखिए यहाँ पर जब हम प्राइस चल रही थी तो ये एरिया जो था, ये 38,080 वाला लेवल था, वो था ही रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। और जैसे ही प्राइस ऊपर है, ऊपर है तो ये इसके लिए फर्श का काम कर रहा है, इसका मतलब सपोर्ट का काम कर रहा है। तो यहाँ पर इसने इंपॉर्टेंट सपोर्ट लिया, उसका ब्रेक डाउन हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट हमारा सपोर्ट का काम करने वाला है, क्योंकि अभी देखिए प्राइस हमारी 38,152 पे है, तो इसका मतलब मैंने ये वाला लेवल बनाया है, तो ये वाला जो लेवल है ये है हमारा सपोर्ट, क्योंकि ये हम, मैंने क्या बनाया है, मैंने ये बनाया है प्राइस से नीचे। तो अभी हम यहाँ पर हमने देख लिया, यहाँ पर अच्छा सपोर्ट काम कर रहा है ये लेवल। अब यहाँ पर देखेंगे, रिसेंट पे देखेंगे, रिसेंट पे क्योंकि जो आप, आप जूम आउट कर लोगे, मतलब बहुत ज़्यादा जूम इन कर लोगे, तो इसमें आपको एक क्लैरिटी मिल जाएगी कि हाँ हमने सही बनाया है नहीं बनाया है। तो अब देखिए मैं इसको थोड़ा एडिट करूँगा। अब मैं इसको एडिट क्यों करूँगा, ध्यान से देखना। इस एरिया पे आप देखोगे तो हल्की सी मेरे को बॉडी कट दिख रही है। देखिए सपोर्ट जब मैंने बनाया तो इसमें हल्की बॉडी कट हुई है, मेरे को ये नहीं चाहिए, मेरे को कोई बॉडी कट नहीं चाहिए और मैं कोशिश करूँगा मैक्सिमम पॉइंट्स इसमें टच हूँ, क्योंकि देखिए सपोर्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और अच्छा कब होता है, जब जितने ज़्यादा पॉइंट्स कट हों और कोई बॉडी ज़्यादा कट ना हो। विक्स कट हो सकती हैं, विक्स की कोई टेंशन हमको नहीं है। तो मैं इसको थोड़ा सा एडिट करूँगा, मैं इसको मैं इसको एडिट करके लेके आऊँगा ये वाले लेवल पे, ये वाले लेवल पे मैं इसको लेके आ गया हूँ। अब ये लेवल मैंने क्यों ड्रॉ किया है ये आपको मैं बताता हूँ। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर देखिए ये हमारी बॉडी कट हो रही थी, अब ये बॉडी कट नहीं हो रही। यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे कोई अच्छे से बॉडी कट नहीं हो रही है। यहाँ पर आपको देखो कोई बॉडी कट नहीं हो रही है। और ये जो लेवल है मेरा 38,091 वाला, वो एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस का काम कर रहा है यहाँ पर वाले एरिया के। ये देखिए यहाँ पर कोई भी बॉडी इसको कट नहीं कर पा रही, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस से काम कर रहा है। यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस से काम कर रहा है, यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ है तो अच्छा फॉल आया है। यहाँ पर देखिए आज हमको टू आवरली टाइम फ्रेम में एक ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। तो देखिए अच्छा काम कर रही है मेरी ये वाला सपोर्टेड रेजिस्टेंस। अब मैं इसमें क्या करूंगा, सपोर्ट जब मैं ड्रॉ करूंगा तो इसमें एक और चीज़ करता हूँ, मैं जब सपोर्ट ड्रॉ करता हूँ तो मैं इसमें एक कवरिंग कर लेता हूँ इसको जोन से। अब मैं जोन से कवरिंग कैसे करता हूँ ध्यान से देखना। जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे तो ये मैंने जोन उठा लिया, उसके बाद जैसे कि हमारी जो विक है ये वाली विक हमारी यहाँ पर तक टच हो रही है, तो मैं इसको यहाँ पर क्लिक करूँगा और इसको एक जोन टाइप बना लूँगा। जोन टाइप ये बन गया हमारा जोन टाइप। अब ये जोन टाइप मैंने क्यों बनाया, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा एक रीज़न है। तो देखिए ये वाली जो विक है ये हमारी यहाँ तक गई है 38,136 तक, यहाँ पर यहाँ पर तक गई है। तो मैंने ये वाला एरिया भी अपना सपोर्ट के अंदर कवर कर लिया है। और ये वाली देखिए ये वाली विक हमारी यहाँ तक आ रही है सपोर्ट तक, ये वाली यहाँ तक आ रही है, ये वाली बॉडीज़ यहाँ तक। देखिए आपको ये देखने से पता चल जाएगा, बार बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा लेवल हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये देखिए ये एक जोन हो गया, एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन। देखिए कितने प्रॉपर तरीके से मैंने आपको एक सपोर्ट जोन बना के दे दिया है। अब हम ड्रॉ करेंगे इसमें एक important resistance zone. Resistance zone भी जस्ट ऐसे ही ड्रॉ होता है, बस ध्यान रखना है हमको उसको प्राइस के ऊपर की साइड ड्रॉ करना है।
तो रिसेंट पे देखोगे आप तो ये वाला एक जो लेवल है ये मेरे को एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करते हुए दिख सकता है। तो मैंने इस लेवल को भी ड्रॉ कर लिया है। तो हम यहाँ पर चलते हैं, इसको प्राइस में जूम करते हैं और देखते हैं ये लेवल में हम क्या एडिट कर सकते हैं। तो ये लेवल में हम अगर एडिट करेंगे, देखिए यहाँ पर देखिए कितने प्रॉपरली प्राइस ने इस रेजिस्टेंस को टच किया है। देखिए यहाँ पर प्रॉपरली रेजिस्टेंस टच किया है, यहाँ पर प्रॉपरली रेजिस्टेंस टच किया है, यहाँ पर अच्छा ब्रेकआउट हुआ। फिर देखिए यहाँ पर देखिए सपोर्ट कितना इंपॉर्टेंट मिला है कैंडल को, यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस मिला है कैंडल को, यहाँ पर देखिए फिर से गैप डाउन ओपनिंग देखने को हमको मिली है। तो बहुत अच्छा यहाँ पर भी सपोर्ट रेजिस्टेंस ने काम किया है। हम दोबारा एक बार रेजिस्टेंस को ड्रॉ करता हूँ आपके लिए ये लेवल। अब मैं इसमें एडिट करूँगा, मैं इसको एडिट क्यों करूँगा उसका भी अभी आपको रीज़न पता लग जाएगा। मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले कहा कि जितने ज़्यादा पॉइंट्स कनेक्ट होंगे उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस होगा। और मैंने एक बात आपको और कही थी कि विक्स ज़्यादा मैटर नहीं करते, बॉडी कनेक्ट होनी चाहिए। तो मैं इसको क्या करूँगा, जब ये जो मेरा रेजिस्टेंस है इसको मैं थोड़ा सा अगर नीचे लेके आऊँ तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसमें हमारे ज़्यादा पॉइंट्स कनेक्ट हो रहे हैं। ज़्यादा पॉइंट्स कैसे कनेक्ट हो रहे हैं उसको ध्यान से देखना। जब हमारा एक मिनट और, जब हमारा यहाँ पर जब मैंने रेजिस्टेंस ड्रॉ किया था तो यहाँ पर एक पॉइंट ये टच हो रहा है, एक पॉइंट हमारा ये टच हो रहा है, ये बॉडी हमारी हाफ कट है, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, कितने पॉइंट्स हुए, one two three four, four points हमारे टच हुए। अब मैं इसको एडिट करूँगा, एडिट करते हुए देखना मैं कहाँ पर बनाऊँगा, इस लेवल पे मैं करूँगा इसको, इस लेवल पे 38,718 के लेवल पे मैं इसको ड्रॉ करूँगा। अब इसको आप ध्यान से देखना मैं कैसे कर रहा हूँ। तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो यहाँ प्रॉपरली हमको एक ढंग से अच्छे से एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड होते हुए दिख रहा है, फेक ब्रेकआउट्स टाइप के कंजस्टेड एरिया दिख रहा है। यहाँ पर देखिए बॉडी कितने अच्छे से रेजिस्टेंस ले रही है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हमको बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस प्रोवाइड हुआ है और यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया सपोर्ट प्रोवाइड हुआ है ब्रेकआउट के बाद। और यहाँ पर देखिए एक भी अभी तक हमको देखोगे तो बॉडी कट नहीं मिली है। पहले हमको अभी तक हमारे फोर सपोर्ट्स हो, हो चुके हैं, फोर रेजिस्टेंस हमारे ड्रॉ हो चुके हैं, उसमें हमारे इतने बड़े लेवल पे, इतने बड़े लेवल पे सिर्फ फोर रेजिस्टेंस, फोर पॉइंट टच हो रहे थे अच्छे से। अभी देखिए हमारे फोर पॉइंट्स यहीं पे टच हो चुके हैं। यहाँ पर देखिए एक बॉडी सपोर्ट ले रही है, यहाँ पर देखिए एक बॉडी फिर से सपोर्ट ले रही है, यहाँ पर देखिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो हमारे टोटल सेवन पॉइंट्स कनेक्ट हो चुके हैं इस जोन से। तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट मैंने जोन बनाया, आपको ध्यान होगा। पहले मैं आपको दोबारा रिपीट करता हूँ, पहले जो मैंने बनाया था विक टू विक टच किया था, तो इसमें एक याला एक याला, और यहाँ पर देखिए कोई टच नहीं हो रहा, यहाँ पर एक तीसरा, और यहाँ पर हमारा कोई अच्छे से टच नहीं हो रहा। इसका मतलब टोटल फोर पॉइंट्स हो रहे हैं। तो मैंने इसको जस्ट एडिट करके क्या किया, यहाँ पर इसको मैंने बॉडी टू बॉडी कनेक्ट कोशिश करने की कोशिश करी, तो इसमें मेरे को ज़्यादा पॉइंट कनेक्टिविटी मिल गई। मैंने दोबारा आपसे कहा विक्स ज़्यादा मैटर नहीं करते, बस बॉडी अच्छे से कनेक्ट होनी चाहिए और ज़्यादा बॉडीज कट नहीं होनी चाहिए। अब मैं इसमें क्या करूँगा, जोन बनाऊँगा। तो जोन क्यों बनाऊँगा उसका भी रीज़न आपको बताता हूँ। ये देखिए यहाँ पर देख, यहाँ पर हमने इसको जोन बनाया और इसको हमने एडिट करते हुए लेके गए इस एरिया तक। बहुत इंपॉर्टेंट है अभी ये जोन कैसे बनाया मैंने देखना, वो उसको आप ध्यान से सुनना।
तो जब आप यहाँ पर वाले जब मैंने रेजिस्टेंस बनाया तो इसमें आपने देखा होगा थोड़ी छोटी बॉडीज़ थोड़ी सी कट कर रही थी, तो मैंने उस बॉडीज़ को भी पूरा कवर करके एक जोन के अंदर लेके आ गया। और वहीं पर आप देखोगे तो ये वाली जो बॉडीज़ हमारी कनेक्ट नहीं हो रही थी वो भी कनेक्ट हो गई। यहाँ पर हमारी जो ये बॉडी पूरी कट हो रही थी, थोड़ी सी ये वाले जो हमारी रेड कैंडल है छोटी सी देखना, वो हमारी जो रेसिस्टेंस था उससे कट हो रहा था, तो वो भी मैंने जोन में कवर कर दिया। तो अब टोटल जो हमारा रेजिस्टेंस एरिया है वो ये वाला है, ये पूरा हमारा रेजिस्टेंस एरिया है। तो मैंने पूरे एरिया या जोन में इसको बना दिया है रेजिस्टेंस को। तो रेजिस्टेंस ज़्यादा प्रॉपरली काम करेगा और हमको ज़्यादा प्रॉपर अच्छी कंफर्मेशन मिलेगी। तो ऐसे करके बनते हैं हमारे support and resistance. Support and resistance जब भी आप बनाते हो तो कोशिश करना एक सिंपल सा जोन बना दो, जोन से आपको ज़्यादा कंफर्मेशन मिल सकती है। क्योंकि क्या होता है कभी-कभी हमको रेजिस्टेंस, हमारा रेजिस्टेंस जो पॉइंट होता है वो है, है हमारा thirty eight thousand seven hundred forty eight, लेकिन प्राइस रेजिस्टेंस जो होता है वो thirty eight thousand seven hundred eighty six point, मतलब फोर्टी पॉइंट दूर से रेजिस्टेंस लेके जा सकते हैं। क्योंकि एक प्रॉपर जोन बनाना है हमको, एक प्रॉपर जोन बनाना है जो कम से कम हंड्रेड पॉइंट्स banknifty में कवर कर ले और बहुत अच्छे से हमको रेजिस्टेंस प्रोवाइड हो। तो यही था इस वीडियो में, बहुत अच्छे से आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना सिखा दिया है। होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना वीडियो को, बहुत इंपॉर्टेंट। एक technicalanalysis की क्लासेस मेरी शुरू होने वाली हैं, बहुत ध्यान से वीडियोज़ को देखना और बहुत सीखने को आपको मिलेगा, ये मैं कंफर्म करके आपको बता सकता हूँ। बहुत अच्छे से मैं सिखा रहा हूँ और बहुत अच्छे से आप सीखने की कोशिश करना। और कोई भी क्वेरीज, छोटी सी छोटी क्वेरीज भी आपको होती है, आप मुझे कमेंट से पूछ सकते हैं, या आपको मेरा नंबर मिल जाएगा लास्ट में, आप मेरे को नंबर में व्हाट्सएप मैसेज भी छोड़ सकते हैं, आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। मेरे WhatsApp Group को भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उसमें आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी चार्ट से रिगार्डिंग, और मैं आपकी इस क्वेरीज भी सॉल्व करता रहूँगा। मेरे Instagram प्लस Telegram पेज को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि उसमें मैं स्विंग trading प्लस Intraday के चार्ट शेयर करता रहता हूँ। So thank you for watching.